नमस्कार, मैं स्वतंत्र कुमार और आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Shorthand Team पर। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग दैनिक जागरण के संपादकीय से 427 शब्दों के डिक्टेशन को लेने वाले हैं। इसे हम लोग तीन अलग-अलग गति में लेंगे। पहली बार में इसे हम लोग 70 की स्पीड में लिखेंगे, दूसरी बार में 80 की स्पीड में, तीसरी और आखिरी बार में हम लोग इसी डिक्टेशन को 90 की स्पीड में लेंगे। अब आज के इस डिक्टेशन में आए हुए महत्वपूर्ण शब्दों के आउटलाइन को अगर आपको जानना है तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लें। उससे जुड़ने के लिए इसी वीडियो के ठीक नीचे आपको टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मिल जाएगा, उस पर क्लिक करके टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। वहां से अगर आपको कोई प्रॉब्लम आ रही है तो आप अपने मोबाइल में टेलीग्राम ऐप को ओपन करें और वहां Shorthand Team सर्च करके भी इस ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। तो 70 की स्पीड में आपका डिक्टेशन स्टार्ट होगा 5 सेकंड के बाद। तब तक के लिए आप रेडी रहें। स्टार्ट। भारत और चीन के वरिष्ठ सैन्य अधिकारियों के बीच हुई बातचीत से कोई नतीजा न निकलने पर हैरानी नहीं। चीन की बदनीयती को देखते हुए इसके ही आसार थे कि इस बातचीत का भी वही हश्र होगा जो पिछली 6 बार की वार्ताओं का हुआ। अब भारत को इस निष्कर्ष पर पहुंचने में देर नहीं करनी चाहिए कि चीन अपने अड़ियल रवैये से बाज आने वाला नहीं है और उससे निपटने के लिए कुछ अन्य उपाय करने होंगे। इन उपायों की आवश्यकता चीन के इस बेतुके बयान के बाद और बढ़ गई है कि वह लद्दाख और अरुणाचल प्रदेश को भारत का हिस्सा नहीं मानता। इस बेहूदगी का सीधा और चीन को आसानी से समझ में आने वाला जवाब यही हो सकता है कि भारत भी तथाकथित एक चीन नीति को खारिज करता है और यह मानता है कि तिब्बत एवं ताइवान पर उसका अवैध कब्जा है। लद्दाख और अरुणाचल को लेकर दिए गए चीन के ताज़ा बयान से उस अंदेशे की पुष्टि ही होती है, जिसे पिछले दिनों रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने सीमांत क्षेत्रों में 44 पुलों के लोकार्पण के दौरान व्यक्त किया था। उनका कहना था कि चीन और पाकिस्तान मिलकर भारत के खिलाफ साजिश रच रहे हैं। चीन ने इन पुलों के निर्माण पर आपत्ति जताकर उनके अंदेशे को सही ठहराने का ही काम किया। यह हास्यास्पद है कि चीन खुद को तो भारत से लगती सीमा के निकट हर तरह के निर्माण करने में लगा हुआ है, लेकिन यह चाह रहा है कि भारत ऐसा न करे। ऐसे में यही आवश्यक है कि भारत चीन की निराधार आपत्तियों पर बिल्कुल भी ध्यान न दे। चीन को बिना किसी लाग लपेट यह बताने का भी वक्त आ गया है कि यदि वह भारत के हितों की चिंता करने को तैयार नहीं तो उसके हितों की भी परवाह संभव नहीं। चूँकि चीन अपनी अतिक्रमणकारी रवैये से करीब करीब हर पड़ोसी देश को तंग करने में लगा हुआ है, इसलिए भारत को अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर उसके खिलाफ माहौल बनाने और उसकी घेराबंदी करने के लिए सक्रिय होना होगा। भारत को विश्व मंच पर यह सवाल उठाना चाहिए कि आखिर इसका क्या औचित्य कि अंतर्राष्ट्रीय नियम कानूनों को बेशर्मी के साथ धता बताने वाला कोई देश संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद का अस्थायी सदस्य बना रहे।
अपनी आर्थिक ताकत के नशे में चूर चीनी शासन की यदि किसी से तुलना हो सकती है तो हिटलर के ज़माने वाले नाजी जर्मनी से या फिर आज के उत्तर कोरिया से। भारत को इसे लेकर दुनिया को चेताने की ज़रूरत है कि परमाणु हथियार संपन्न चीन विश्व व्यवस्था को तहस नहस करने पर आमादा है। स्टॉप। दोस्तों, इसी डिक्टेशन को दूसरी बार में हम लोग 80 की स्पीड में लेंगे और आपका समय स्टार्ट होगा पाँच सेकंड के बाद। तब तक के लिए आप रेडी रहें। स्टार्ट। भारत और चीन के वरिष्ठ सैन्य अधिकारियों के बीच हुई बातचीत से कोई नतीजा न निकलने पर हैरानी नहीं। चीन की बदनीयती को देखते हुए इसके ही आसार थे कि इस बातचीत का भी वही हश्र होगा जो पिछली छह बार की वार्ताओं का हुआ। अब भारत को इस निष्कर्ष पर पहुँचने में देर नहीं करनी चाहिए कि चीन अपने अड़ियल रवैये से बाज आने वाला नहीं है और उससे निपटने के लिए कुछ अन्य उपाय करने होंगे। इन उपायों की आवश्यकता चीन के इस बेतुके बयान के बाद और बढ़ गई है कि वह लद्दाख एवं अरुणाचल प्रदेश को भारत का हिस्सा नहीं मानता। इस बेहूदगी का सीधा और चीन को आसानी से समझ में आने वाला जवाब यही हो सकता है कि भारत भी तथाकथित एक चीन नीति को खारिज करता है और यह मानता है कि तिब्बत एवं ताइवान पर उसका अवैध कब्जा है। लद्दाख और अरुणाचल को लेकर दिए गए चीन के ताज़ा बयान से।
उस अंदेशे की पुष्टि ही होती है जिसे पिछले दिनों रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने सीमांत क्षेत्रों में 44 पुलों के लोकार्पण के दौरान व्यक्त किया था। उनका कहना था कि चीन और पाकिस्तान मिलकर भारत के खिलाफ साजिश रच रहे हैं। चीन ने इन पुलों के निर्माण पर आपत्ति जताकर उनके अंदेशे को सही ठहराने का ही काम किया। यह हास्यास्पद है कि चीन खुद तो भारत से लगती सीमा के निकट हर तरह के निर्माण करने में लगा हुआ है, लेकिन यह चाह रहा है कि भारत ऐसा न करे। ऐसे में यही आवश्यक है कि भारत चीन की निराधार आपत्तियों पर बिल्कुल भी ध्यान न दे। चीन को बिना किसी लाग लपेट यह बताने का भी वक्त आ गया है कि यदि वह भारत के हितों की चिंता करने को तैयार नहीं तो उसके हितों की भी परवाह संभव नहीं। चूँकि चीन अपने अतिक्रमणकारी रवैये से करीब करीब हर पड़ोसी देश को तंग करने में लगा हुआ है, इसलिए भारत को अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर उसके खिलाफ माहौल बनाने और उसकी घेराबंदी करने के लिए सक्रिय होना होगा। भारत को विश्व मंच पर यह सवाल उठाना चाहिए कि आखिर इसका क्या औचित्य कि अंतर्राष्ट्रीय नियम कानूनों को बेशर्मी के साथ धता बताने वाला कोई देश संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद का अस्थायी सदस्य बना रहे। अपनी आर्थिक ताकत के नशे में चूर चीनी शासन की यदि किसी से तुलना हो सकती है तो हिटलर के ज़माने वाले नाजी जर्मनी से या फिर आज के उत्तर कोरिया से।
भारत को इसे लेकर दुनिया को चेताने की ज़रूरत है कि परमाणु हथियार संपन्न चीन विश्व व्यवस्था को तहस नहस करने पर आमादा है। स्टॉप। दोस्तों, इसी डिक्टेशन को आखिरी बार में हम लोग 90 शब्द प्रति मिनट की गति से लेंगे और आपका डिक्टेशन स्टार्ट होगा पाँच सेकंड के बाद। तब तक के लिए आप रेडी रहें। स्टार्ट। भारत और चीन के वरिष्ठ सैन्य अधिकारियों के बीच हुई बातचीत से कोई नतीजा न निकलने पर हैरानी नहीं। चीन की बदनीयती को देखते हुए इसके ही आसार थे कि इस बातचीत का भी वही हश्र होगा जो पिछली छह बार की वार्ताओं का हुआ। अब भारत को इस निष्कर्ष पर पहुँचने में देर नहीं करनी चाहिए कि चीन अपने अड़ियल रवैये से बाज आने वाला नहीं है और उससे निपटने के लिए कुछ अन्य उपाय करने होंगे। इन उपायों की आवश्यकता चीन के इस बेतुके बयान के बाद और बढ़ गई है कि वह लद्दाख एवं अरुणाचल प्रदेश को भारत का हिस्सा नहीं मानता। इस बेहूदगी का सीधा और चीन को आसानी से समझ में आने वाला जवाब यही हो सकता है कि भारत भी तथाकथित एक चीन नीति को खारिज करता है और यह मानता है कि तिब्बत एवं ताइवान पर उसका अवैध कब्जा है। लद्दाख और अरुणाचल को लेकर दिए गए चीन के ताज़ा बयान से उस अंदेशे की पुष्टि ही होती है जिसे पिछले दिनों रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने सीमांत क्षेत्रों में चौवालीस पुलों के लोकार्पण के दौरान व्यक्त किया था। उनका कहना था कि चीन और पाकिस्तान मिलकर भारत के खिलाफ साजिश रच रहे हैं। चीन ने इन पुलों के निर्माण पर आपत्ति जताकर उनके अंदेशे को सही ठहराने का ही काम किया। यह हास्यास्पद है कि चीन खुद तो भारत से लगती सीमा के निकट हर तरह के निर्माण करने में लगा हुआ है, लेकिन यह चाह रहा है कि भारत ऐसा ना करे। ऐसे में यही आवश्यक है कि भारत चीन की निराधार आपत्तियों पर बिल्कुल भी ध्यान न दे। चीन को बिना किसी लाग लपेट यह बताने का भी वक्त आ गया है कि यदि वह भारत के हितों की चिंता करने को तैयार नहीं तो उसके हितों की भी परवाह संभव नहीं। चूँकि चीन अपने अतिक्रमणकारी रवैये से करीब करीब हर पड़ोसी देश को तंग करने में लगा हुआ है, इसलिए भारत को अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर उसके खिलाफ माहौल बनाने और उसकी घेराबंदी करने के लिए सक्रिय होना होगा। भारत को विश्व मंच पर यह सवाल उठाना चाहिए कि आखिर इसका क्या औचित्य कि अंतर्राष्ट्रीय नियम कानूनों को बेशर्मी के साथ धता बताने वाला कोई देश संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद का अस्थायी सदस्य बना रहे। अपनी आर्थिक ताकत के नशे में चूर चीनी शासन की यदि किसी से तुलना हो सकती है तो हिटलर के ज़माने वाले नाजी जर्मनी से या फिर आज के उत्तर कोरिया से। भारत को इसे लेकर दुनिया को चेताने की ज़रूरत है कि परमाणु हथियार संपन्न चीन विश्व व्यवस्था को तहस नहस करने पर आमादा है। स्टॉप। तो दोस्तों, इस तरह से आज का वीडियो हम लोगों का कंप्लीट हुआ। मेरा प्रयास अगर आपको अच्छा लगा तो कृपया इस वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दिया करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जस्ट बगल में आपको बेल आइकन मिलेगा, उसे भी प्रेस कर दें ताकि मेरे लेटेस्ट वीडियोज आपको समय समय पर मिलते रहें और आप घर बैठे संकेत लिपि को सीख सकें। धन्यवाद।